हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 20 मार्च और आज के इस वीडियो में हम 20 मार्च से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। और इसके पहले कल तो चलिए रिवीजन हम लोगों ने किया था, लेकिन इसके पहले 18 मार्च को हम लोगों ने पढ़ा था कि फीफा के अध्यक्ष जो कि थे ज्ञानी इन्फेंटिनो, इनका कार्यकाल फिर से बढ़ाया जा रहा है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने अभी हाल ही में आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया है। गवर्नर ऑफ द ईयर ये बने शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई के प्रेजेंट टाइम में 25वें क्रम के गवर्नर है। सी ड्रैगन एक्सरसाइज 2023 जो है ये South Korea, America, Bharat, Canada इन सभी कंट्रीज के बीच में आयोजित हुआ है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 16 मार्च को मनाया जाता है। सी चेंजेस क्लाइमेट के लिए श्रेया घोड़ावत को राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। दक्षिण एशिया का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट बना है दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वायाकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर एम एस धोनी और प्रिट्जर आर्किटेक्चर अवार्ड मिला है इंग्लैंड के सर डेविड चिपरफील्ड को। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। हाल ही में किस देश की सीनेट ने, सीनेट कहाँ की, ये आपका अमेरिका की उच्च सदन है, है ना, किस देश की सीनेट ने भारत और चाइना के बीच में मैकमोहन को औपचारिक रूप से अंतरराष्ट्रीय रेखा के रूप में मान्यता दे दी है? तो सीनेट आप लोगों ने पढ़ लिया, मतलब कि इसमें आप तुक्का भी लगाएं तो आपका आंसर सही होगा। अमेरिका ने अभी हाल ही में औपचारिक रूप से मैकमोहन रेखा को भारत और अरुणाचल प्रदेश, मतलब सॉरी भारत का जो अरुणाचल प्रदेश है, आप देख पा रहे हैं भारत का ये सबसे जो पूर्वी राज्य है, है ना, और चाइना के बीच अंतरराष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता दे दी है। देखिए उस समय जो विदेश सचिव थे भारत के आ, सर हेनरी मैकमोहन, इन्होंने ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच में 890 किलोमीटर लंबी सीमा खींची थी, जो कि इसमें जो तवांग वाला क्षेत्र है ना अरुणाचल प्रदेश का, ये भी शामिल था, जिसे मैकमोहन लाइन नाम दिया था और इसे ही अभी हाल ही में मान्यता दे दी है अमेरिका की उच्च सदन सीनेट ने, है ना। तो यदि आप देखें तो भारत के कंधे पर बैठे दो देश, एक तरफ चाइना है जिसके साथ भारत जो बॉर्डर शेयर करता है, इस लाइन को हम मैकमोहन लाइन के नाम से जानते हैं। सेम वैसे ही भारत के इस कंधे पर बैठा जो पाकिस्तान है, यहाँ जो लाइन है इसे आप रेड क्लिफ लाइन के नाम से जानते हैं। तो दोनों ही रेखाएं आप याद रखेंगे इसमें से, है ना। चाइना की capital Beijing, currency renminbi, president Xi Jinping है। चाइना के कुछ करंट अफेयर के फैक्ट यदि हम देखें, <coughs> देखिए हाइड्रोजन से चलने वाली एच ट्रेन लिख देती हूँ, मतलब हाइड्रोजन ट्रेन समझ जाएंगे आप। ये चल चलाने वाला एशिया का पहला देश ये चाइना ही बना है। इसके अलावा एक एक्सरसाइज है हैंड इन हैंड एक्सरसाइज, ये आप पढ़ते हैं भारत और चाइना के बीच में, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा पॉपुलेशन के मामले में अब भारत चाइना से आगे निकल गया है, यानी कि चाइना इसमें दूसरे स्थान पर आ गया है। यदि हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में एक गन कंट्रोल विधेयक चर्चे में था, गन कंट्रोल विधेयक। ब्रिटेन जो है आ, अभी एक ऋषि सुनक ने बिल लाया है अटलांटिक ओशन, वो जो इंग्लिश चैनल वाला क्षेत्र है ना, यहाँ के लिए। लेकिन इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा है कि इमरजेंसी क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला पहला देश जो है ये ब्रिटेन ही हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत ने फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर लिया है और जापान के सहयोग से भारत में पहली बार बुलेट ट्रेन चलने जा रही है। आगे चलते हैं, हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो अफगानिस्तान वैश्विक आतंकवाद सूचकांक ये जो जारी किया गया इसमें लगातार चौथे वर्ष सबसे अधिक प्रभावित देश बना हुआ है। ये रिपोर्ट रिलीज की गई है आईईपी यानी कि institute for economic and peace के द्वारा, जो कि सिडनी स्थित एक संस्थान है। इसमें भारत को तेरहवें स्थान पर रखा गया है। यदि आप इंडिया के नक्शे में देखें तो यहाँ अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान पहले इसकी सीमा लगती थी, लेकिन ये वाला क्षेत्र ना अब पाकिस्तान के अधिकार क्षेत्र में आ गया है। तो वैसे हम कहें तो पाकिस्तान और फिर इधर एक लाइन याद रखेंगे, पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन। तो देखो तीन लाइनें आज हम लोगों ने याद रख ली, यहाँ से डूरंड लाइन, यहाँ से रेड क्लिफ लाइन और ये वाले क्षेत्र से आप लोगों ने मैकमोहन लाइन पढ़ ली है। अफगानिस्तान की कैपिटल क्या हो जाएगी? काबुल। और फिर अफगानिस्तान में सहतूत बांध बनाने को लेकर के भारत सरकार ने समझौता किया था। बाद, बाद में यहाँ अफगानियों का शासन, तालिबानियों, सॉरी अफगानियों कह दिया, तालिबानियों का शासन आ रहा था, जिसके बाद से 20 साल से तैनात यहाँ जो अमेरिकी सेना थी ये यहाँ से वापस जा चुकी है। इसके कारण बगराम एयरबेस भी यहाँ का काफी ज्यादा चर्चे में था। हालांकि यहाँ फंसे जो भारतीय हैं उस समय उन्हें निकालने के लिए भारत सरकार के द्वारा जो ऑपरेशन चलाया गया था इसका नाम था ऑपरेशन देवी शक्ति। पाकिस्तान तो देखिए यूनाइटेड नेशन की अभी हालिया रिपोर्ट रिलीज की गई है जिसमें ये बताया गया है कि दक्षिण एशिया का सबसे कमजोर अर्थव्यवस्था वाला देश जो है वो कौन सा बना है? ये पाकिस्तान ही बना है। फिर सीरिया सबसे अशांत देश आप इसे कह सकते हैं। यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध हुआ था तो यूक्रेन से भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार ने जो ऑपरेशन चलाया था इसका नाम ऑपरेशन गंगा आप लोगों को याद रखना है। आगे चलते हैं, किस राज्य को पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है? तो देखिए पूर्वोत्तर भारत का जो राज्य है मेघालय, यहाँ पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिल गई है। पूर्वा पूर्वोत्तर सीमांत Railway एनएफआर ने ये घोषणा की है कि मेघालय को मार्च यानी कि इसी महीने पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है। और ये अभी 2023 में ही, मतलब ये मार्च की बात है, मार्च आज 20 तारीख हो गई, ये खत्म होने में है। तो दुधनाई दीपाथर लाइन सेक्शन और Abhayapuri Panchratna double line section के जो विद्युतीकरण का काम है यह पूरा कर लिया गया है। पूर्वोत्तर भारत के नक्शे में आप मेघालय देख सकते हैं जिसकी कैपिटल शिलोंग है, जहां इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मनाया जाता है। और यहाँ के दोबारा से मुख्यमंत्री ये कॉनराड संगमा बनाए गए हैं, ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ। इसके अलावा गारो खासी जयंतिया तीन पहाड़ियां आप लोगों ने यहाँ से पढ़ी ली है। और भारत का, नॉर्थ इंडिया का आप कह सकते हैं पहला अदरक प्रसंस्करण संयंत्र, जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट है ना जो, ये यहीं स्थापित किया गया है। उत्तराखंड में यदि आप रिलेट करोगे देखिए <clears throat> पहला ग्लास ब्रिज भारत का, यही रिलेट कर सकते हो। इसके अलावा हाल फिलहाल में आप लोगों ने क्या पढ़ा है? पहला मदर मिल्क बैंक उत्तराखंड में ही स्थापित किया गया है, यहाँ का पहला है ना। मणिपुर में संघाई फेस्टिवल, सिरुई लली, सिरुई लिली फेस्टिवल रिलेट कर सकते हो। योसोंग फेस्टिवल भी अभी हाल ही में यहाँ मनाया गया है। एशिया या आप कह सकते हैं पूरी दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क किबुल लामजाओ मणिपुर में है। असम के डिब्रूगढ़ से, या कह सकते हैं आप बनारस से डिब्रू, उत्तर प्रदेश के बनारस से डिब्रूगढ़ के बीच सबसे लंबी क्रूज सर्विस की शुरुआत है जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई। गंगा विलास इसका नाम था। आगे चलते हैं, सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? शिव शंकरी, इन्हें, ये तमिल लेखिका है। इनकी जो किताब है सूर्यवंशम, इसके लिए इन्हें 2022 के सरस्वती सम्मान के लिए चुन लिया गया है। इनका ये जो रचना है 2019 में प्रकाशित हुई थी। वैसे 2021 का जो सरस्वती सम्मान है ये किसे मिला था? रामदरस मिश्रा को। 2022 की जो घोषणा हुई है इसमें शिव शंकरी। ज्ञान चतुर्वेदी को मैंने क्या बताया था आप लोगों को? भाई व्यास सम्मान याद रखना है आप लोगों को, व्यास सम्मान 2022 वाला, 2022-23 का। और फिर माधव हाडा बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार, इनसे आप रिलेट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, भारतीय Railway ने हरित पर्यावरण के लिए किस वर्ष तक जीरो कार्बन उत्सर्जन हासिल करने का लक्ष्य रखा है? तो ये मैं आपको टारगेट कई बार बता चुकी हूँ इंडियन Railway के। इंडियन Railway का टारगेट है 2030 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन बनने का, है ना। इस पहल का उद्देश्य कुशल संचालन के माध्यम से ऊर्जा की खपत को कम करना है और रिन्यूएबल एनर्जी के उपयोग को बढ़ावा देना है। इंडियन Railway की यदि मैं बात करूं तो प्रेजेंट टाइम में रेल मंत्री कौन हो जाएंगे? वर्तमान में अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव ये रेल मंत्री हैं। यदि मैं बात करूं Railway के, Railway बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं और सीईओ हैं, हाल फिलहाल में बनाए गए, पिछले महीने इनकी नियुक्ति हुई है। सबसे पहले आप जान लीजिए Railway बोर्ड की स्थापना ना ये 1905 में की गई थी। इसके एमडी और सीईओ के रूप में अभी हाल ही में अनिल कुमार लाहोटी की नियुक्ति की गई है। लाहोटी कई जगह लोहाटी भी आपको लिखा दिखाई देगा। और रेल किसकी देन थी भारत में? लॉर्ड डलहौजी की देन थी। पहली ट्रेन भारत में जो पहली ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली थी? मुंबई से थाने के बीच 34 किलोमीटर। भारत में पहली बुलेट ट्रेन जो चलेगी 2026 तक चलेगी। ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि भारत में पहली बुलेट ट्रेन जो अहमदाबाद से मुंबई के बीच चलेगी, जापान के सहयोग से चलेगी। भारत में जो पहली अंडर वाटर ट्रेन है कहाँ चलेगी? ये चलेगी पश्चिम बंगाल में, कोलकाता में चलाई जानी है 2023 तक। और 2025 का लक्ष्य भारत का टीबी मुक्ति का है, जबकि मलेरिया मुक्ति का लक्ष्य भारत का 2030 तक का हो जाएगा।
ठीक है, एक इंडियन Railway से ही आप एक निंजा ड्रोन रिलेट कर सकते हो जो इंडियन Railway ने लॉन्च किया था यात्रियों की सुरक्षा और Railway परिसंपत्तियों की रक्षा करने के लिए। अभी हाल ही में व्हाट्सएप पर फूड डिलीवरी की शुरुआत भी इंडियन Railway के द्वारा की गई है। आगे चलते हैं, भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनी टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के एमडी सीईओ कौन बने हैं? तो रिसेंटली के कृतिवासन टीसीएस के नए एमडी सीईओ बन गए हैं। टीसीएस की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई, मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर हो जाएगा। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ सुंदर रमन राममूर्ति, रोहित जावा किसके हो जाएंगे? हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के कुछ समय पहले बनाए गए हैं। बीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के सीईओ बन गए हैं। ये तो देखिए कुछ भारतीय संस्थान हो गए, लेकिन इसके अलावा कुछ विदेशी संस्थान हैं जिनके जो सीईओ हैं ये भारतीय मूल के हैं। हाल फिलहाल यदि आप देखें तो यूट्यूब के जो सीईओ है ये नील मोहन बने हैं। गूगल के सीईओ आप लोगों को मालूम है कौन है? गूगल के ये हो जाएंगे सुंदर पिचाई। माइक्रोसॉफ्ट के कौन है? माइक्रोसॉफ्ट ये हो जाएंगे सत्या नडेला। बाटा जो कि एक ग्लोबल फुटवेयर ब्रांड है, जर्मनी में जिसका हेडक्वार्टर है, इसके ग्लोबल सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो संदीप कटारिया की नियुक्ति की गई है। इसके अलावा एडोब, ADOBE, एडोब के जो सीईओ हैं ये शांतनु नारायण हैं। और यदि आप रिलेट करोगे आईबीएम, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन आप इसे कह सकते हैं, तो इसके जो सीईओ हैं ये कौन हो जाएंगे? अरविंद कृष्णा हो जाएंगे। अभी वर्ल्ड बैंक के जो अध्यक्ष थे डेविड मलपास, ये इस्तीफा देने जा रहे हैं, तो चांसेस है अजय बंगा बन सकते हैं, है ना। वो तो ट्विटर ने पराग अग्रवाल को बाहर कर दिया, वरना ट्विटर के भी जो सीईओ थे ये भी भारत के थे, है ना। आगे चलते शिक्षा मंत्रालय के अनुसार किस राज्य में साक्षरता का दर सबसे कम है? तो शिक्षा मंत्रालय की हालिया रिपोर्ट रिलीज की गई है जिसके अनुसार बिहार में इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत यानी कि सबसे कम साक्षरता है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश और इसके बाद राजस्थान है। यदि हम देखें सबसे ज्यादा साक्षरता दर कहाँ है तो देखिए हमेशा की तरह केरल इसमें टॉप पर रहा है, बिहार लास्ट में। तो बिहार की राजधानी क्या हो जाएगी? पटना। मुख्यमंत्री कौन हो जाएंगे? नीतीश कुमार। नीतीश कुमार ने ही ना सबसे बड़ा रबर डैम का उद्घाटन किया था फल्गु नदी पर, है ना। ये आप लोगों को याद कर लेना, रबर डैम वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। सीतामढ़ी में माँ सीता की सबसे बड़ी प्रतिमा बनने जा रही, गौतम बुद्ध की सबसे बड़ी लेटी प्रतिमा ये भी यहाँ बोध गया में बनेगी, है ना। फिर यदि आप देखें आ, गया वाला क्षेत्र तो हो गया। जमुई, जमुई में विशाल सोने के भंडार पाए गए थे, आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा विशाल सोने के भंडार पाए गए थे। पूर्णिया जो है ना, पूर्णिया में भारत का पहला एथेनॉल प्लांट है जो कि ये स्थापित किया गया। नीति आयोग ने जो गरीबी सूचकांक भी रिलीज किया था ना, इस गरीबी सूचकांक में बिहार रहा है टॉप पर। देखिए sustainable development goal index, school education quality index और हेल्थ इंडेक्स, इन सभी में टॉप पर जो राज्य है ये केरल है।
यदि मैं बात करूं महाराष्ट्र की तो ये उत्तर प्रदेश को पीछे छोड़ते हुए चीनी उत्पादन के मामले में टॉप पर है, जबकि उत्तर प्रदेश किस मामले में टॉप पर है? ऑनलाइन गेमिंग खेलने के मामले में टॉप पर उत्तर प्रदेश इस बार। आगे चलते हैं। इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस, खुशहाली दिवस, ये हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में ये घोषित किया था, तो 2013 में पहली बार ये मनाया गया। अब ये इस बार का यदि हम कहें तो ग्यारहवां एडिशन आप इसे कह सकते हैं। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। 15 मार्च को कंज्यूमर राइट्स डे, 16 मार्च को टीकाकरण दिवस, वैक्सीनेशन डे, वैक्सीनेशन डे। आगे चलते हैं। एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला जिसका नाम है आहार, ये कहाँ शुरू हुआ है? तो ये देखिए दिल्ली में शुरू हुआ है आहार मेला। आहार मेला के बारे में हालांकि पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था। ये जो मेला है ना, ये अंतर्राष्ट्रीय खाद्य आतिथ्य मेला, हर तरह के व्यंजन इसमें प्रदर्शनी के रूप में शो किए जाते हैं और इसी का आयोजन कहाँ किया गया है? दिल्ली में किया गया है। <clears throat> एक सेकेंड रुकेंगे, चलिए ठीक है। आहार मेला, international food and hospitality fair है ये। तो यदि मैं बात करूं दिल्ली की, दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसी हुई है, भारत की कैपिटल इतना आप लोगों को मालूम है। यहाँ के जो उपराज्यपाल हैं ये कौन हो जाएंगे? मुख्यमंत्री तो अरविंद केजरीवाल है, अनिल अनिल बैजल नहीं, अब विनय कुमार त्रिपाठी यहाँ के उपराज्यपाल हैं। और फिर बेंगलोर, बेंगलोर में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अभी हाल ही में एरो शो का उद्घाटन किया गया था। एशिया का सबसे बड़ा एयर शो था। दिल्ली में नीति आयोग की 7वीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक। इसके अलावा 8वां रायसीना डायलॉग, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हो रही हैं इटली की prime minister Raisina dialogue. Chennai में 44वां शतरंज ओलंपियाड था ना जो, ये आयोजित किया गया था। फिर चंडीगढ़ में नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा कह सकते हैं आप सोलर प्लांट नॉर्थ इंडिया का ना, यही स्थापित किया जा रहा है, जो कि पंजाब और हरियाणा की कैपिटल है। यही नॉर्थ इंडिया का पहला डॉग पार्क भी स्थापित किया गया है। लास्ट का प्रश्न मैंने रिवीजन के लिए रखा है। 2008 के संकट के बाद दिवालिया होने वाला अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक कौन बना है? Silicon valley bank. इसके बारे में डिटेल में ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके बाद न्यूयॉर्क का सिग्नेचर बैंक भी दिवालिया हुआ। वर्ल्ड बैंक बैंकों का बैंक है, वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा बाकी जो दो बैंक है ना, ये भी अमेरिका से ही संबंधित है।
मैंने कल आप लोगों से पूछा था सी चेंजेस क्लाइमेट के लिए किसे भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? श्रेया घोड़ावत राइट आंसर था। आज का सवाल है एससीओ यानी कि संघाई सहयोग संगठन के पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? आंसर इसका कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। डेली के क्विज और पीडीएफ के लिए आप मुझे मेरे Telegram चैनल जो कि kalyanimam ऑफिशियल नाम से मिल जाएगा आप लोगों को। ऑलमोस्ट तैंतीस हजार स्टूडेंट वहाँ कंप्लीट होने वाले हैं। आप भी ज्वाइन कर सकते हैं डेली की क्विज और पीडीएफ के लिए। Thank you so much.